आज की इस वीडियो में आपको बताएँगे शिक्षा शास्त्र यानी एजुकेशन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, जो कि आपकी परीक्षा में आने की पूरी उम्मीद होगी और परीक्षा के नज़रिए से सारे क्वेश्चन महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो कुल मिला के वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, अगर आप स्टूडेंट हैं तो। तो चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल success2u पर। आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी हमारे BA 3rd year यानी कि बीए तृतीय वर्ष के छात्र जिनको इसी वर्ष एजुकेशन यानी शिक्षा शास्त्र का पेपर देना है और उनका जो पेपर है यानी कि शिक्षा शास्त्र का वो तृतीय प्रश्न पत्र यानी कि एजुकेशन शिक्षा शास्त्र का थर्ड पेपर है। ठीक है, थर्ड पेपर वाले छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है। थर्ड पेपर से जुड़े सारे क्वेश्चन इसमें इंक्लूडेड है। जो थर्ड पेपर है उसका जो नाम है वो है शैक्षिक प्रशासन। क्या है? शैक्षिक प्रशासन। शिक्षा शास्त्र आपका सब्जेक्ट हो गया, ठीक है, और जो आपका प्रश्न पत्र का नाम होगा वो होगा शैक्षिक प्रशासन। तो इसी से जुड़े क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा कौन कौन से महत्वपूर्ण है हम आपको बता रहे हैं। पहला क्वेश्चन है कि शैक्षिक प्रशासन की किन्हीं पाँच आधुनिक प्रवृत्तियाँ या फिर प्रवृत्तियाँ की जगह विशेषताएँ भी हो सकता है। प्रवृत्तियाँ विशेषताएं का मतलब एक ही होता है, ध्यान से आप लोग इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो किन्हीं पाँच आधुनिक प्रवृत्तियों के बारे में बताना है जो कि मैं आपको बताने वाला हूं, तो ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। <clears throat> पहला हो गया गृह विद्यालय एवं समाज के बीच समन्वय स्थापित करने की प्रवृत्ति, शिक्षा के क्षेत्र में जनसंपर्क स्थापित करने की प्रवृत्ति। नंबर तीन पे आ जाएगा, आप लोग लिख सकते हैं पाठ्यक्रम का पुनर्गठन एवं पुनर्निर्माण करने की प्रवृत्ति। इसी तरह आप, आप पाँच आधुनिक प्रवृत्तियों के बारे में आपको लिखने के लिए आएगा और यहाँ पर प्रसा-, शैक्षिक प्रशासन की विशेषताओं के बारे में भी पूछा गया है, ठीक है। तो आपको इन दोनों तो क्वेश्चन को तैयार कर लेंगे तो आपका एक क्वेश्चन फंस जाएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शैक्षिक प्रशासन का क्या आशय है, भाई शैक्षिक प्रशासन से क्या मतलब है, तो थोड़ा हम आपको समझाने का प्रयास करते हैं, समझिएगा कि शैक्षिक प्रशासन से हमारा जो मतलब होता है वो चरम कुशलता से किसी संगठन अथवा संस्था का प्रबंधन है जिसका संगठित, ठीक है, संगठित उद्देश्य उन व्यक्तियों की शिक्षा पर संबंधित है जो संगठन बना रहे हैं। किससे संबंधित है? शैक्षिक प्रशासन, जो संगठन बना रहे हैं, ठीक है। शैक्षिक प्रशासन एक समुदाय, राज्य अथवा राष्ट्र में होता है। शैक्षिक प्रशासन जो होता है वो एक राज्य एवं एक समुदाय में और एक राष्ट्र में होता है, ठीक है। शैक्षिक प्रशासन और वह उस समय और वहाँ होता है जो एक शैक्षिक प्रयास संबंधी संरचना होती है जहाँ पर। तो इतना लिखेंगे आपको पूरे नंबर मिल जाएँगे। ये प्रश्न आपके अति लघु दीर्घ उत्तरीय किसी में पूछा जा सकते हैं, इसलिए जिस भी प्रश्न का उत्तर पढ़ेंगे आप डिटेल में पढ़ेंगे और इन सभी का जो उत्तर है डिटेल में आपको आपके पास बुक है या फ्रीज है या क्वेश्चन बैंक है या फिर इंटरनेट पे तो आपको मिल ही जाएगा, ठीक है उत्तर। और नेक्स्ट क्वेश्चन आप इग्नोर कर दीजिएगा चार नंबर। अब आ जाइए आप लोग पाँच नंबर की ओर। पाँच है कि शिक्षा प्रशासन की सहायक किन्हीं पाँच परामर्शदात्री संस्थाओं के नाम बताना है, ठीक है। तो किन्हीं पाँच ठीक है, परामर्शदात्री संस्थाओं के नाम। तो नंबर एक पे आप लोग लिख सकते हैं केंद्रीय शिक्षा सलाहकार मंडल। नंबर दो पे लिख सकते हैं विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। नंबर तीन पे आप लिख सकते हैं अखिल भारतीय माध्यमिक शिक्षा परिषद। और नंबर चार पे आप लोग लिख सकते हैं अखिल भारतीय प्राथमिक शिक्षा परिषद। पाँच पे लिख सकते हैं ग्रामीण उच्चतर शिक्षा समिति आदि। तो ये हैं परामर्शदात्री संस्थाएँ जिनका मैंने आपको नाम बताया। महत्वपूर्ण है एग्जाम के नज़रिए से, तो पढ़ लीजिएगा इसका उत्तर। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि भारतीय शैक्षिक प्रशासन की पांच प्रमुख समस्याओं का उल्लेख कीजिए या पांच समस्याएं बताइए। तो पांच समस्याएं कौन-कौन सी हो सकती हैं, तो ध्यान से थोड़ा हम आपको बताने का प्रयास करते हैं। नंबर एक पे आप लिख सकते हैं कि केंद्रीय शैक्षिक नीतियों पर नियंत्रण के कारण राज्य शिक्षा व्यवस्था अपने अनुरूप नहीं बना पाते हैं। केंद्रीय शैक्षिक नीतियों यानी कुछ नियम कानून है जो केंद्रीय यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के हैं, उनकी वजह से जो राज्य की व्यवस्था है, शिक्षा की व्यवस्था है, वो अपने हिसाब से या फिर अपने अकॉर्डिंग नहीं बना पाते, क्योंकि कुछ निर्देश होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के। ठीक है, ये होगा प्रमुख समस्या में एक। और नंबर दो समस्या जो आ जाएगी हो जाएगा सीमित संसाधनों के कारण केंद्र सभी राज्यों को समान वित्तीय सहायता नहीं उपलब्ध करा सकता। कहने का मतलब ये है कि सीमित संसाधनों के कारण केंद्र सीमित, मतलब कि जैसे कि आप लोग को मालूम है कि इस समय करंट टाइम में हर स्कूलों में सारी व्यवस्था की गई है, वो वाइट बोर्ड को लेकर वो कहीं कहीं पर तो आपको अच्छी टेक्नोलॉजी यानी कि अच्छे माध्यम से समझाने के लिए डिजिटल बोर्ड भी लगाए गए हैं। ठीक है, तो कुल मिला के शैक्षिक जो प्रशासन में केंद्र के अधिक हस्तक्षेप, सॉरी सीमित संसाधनों के कारण केंद्र सभी यानी कि जितने भी राज्य हैं सभी पर वित्तीय यानी कि रुपये पैसे से या फिर फाइनेंशियल पूरी तरह से एक जैसी व्यवस्था है वो नहीं कर पा रही है। ये समस्या हो गई। तीसरी आप लोग लिख सकते हैं कि राज्य अपनी शैक्षिक प्रशासनिक व्यवस्था को कार, ठीक है, कारगर बनाने के लिए केंद्र पर निर्भर करते हैं, केंद्र पर निर्भर करते हैं। यानी कि जो राज्य है, जो राज्य की शिक्षा व्यवस्था है, फिर राज्य के जो स्कूल हैं वो केंद्र पर ही तो अपना पूरा निर्भर रहेंगे कि अगर वहाँ से हेल्प मिलेगी या फिर डोनेशन मिलेगा या फिर आप लोग कह सकते हैं एक तरीके से वहाँ पे जो पैसा आएगा उसी के हिसाब से राज्य के जो स्कूल हैं उसकी व्यवस्था बढ़ी, बढ़ाई जाएगी या फिर व्यवस्था बढ़ेगी शैक्षिक। ठीक है, तो ये हो गया। इसी तरह आप पांच समस्याएं और भी लिख सकते हैं जो कि आप लोग अपने क्वेश्चन में इंटरनेट से ढूंढ के पढ़ लीजिएगा। सभी का उत्तर बताना पॉसिबल नहीं हो पाएगा, इसलिए हम कुछ कुछ आपको समझा दे रहे हैं। अगला क्वेश्चन महत्वपूर्ण है कि विश्वविद्यालय के प्रकारों का वर्णन कीजिए। विश्वविद्यालय कितने प्रकार के होते हैं? ठीक है, तो ध्यान से सुनिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो विश्वविद्यालय कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि पहले नंबर पे आप लिखेंगे केंद्रीय विश्वविद्यालय, जिसको आप लोग सेंट्रल यूनिवर्सिटी बोलते हैं। दो नंबर पे आप लिख सकते हैं राज्य विश्वविद्यालय, जिसको आप लोग स्टेट यूनिवर्सिटी बोलते हैं। ठीक है, और तीन नंबर पे आप लोग लिख सकते हैं एकात्मक विश्वविद्यालय। ठीक है, और नंबर पाँच पे आप लिख सकते हैं संघात्मक विश्वविद्यालय, और नंबर आप लोग छः पे लिख सकते हैं कौन सा लिख सकते हैं छः पे? सम, ठीक है, समृद्धक विश्वविद्यालय, ठीक है। तो ये सब आपके जो हैं वो राज्य विश्वविद्यालय के अंतर्गत आ जाएंगे। लेकिन जो मुख्यतः देखा जाए तो जो विश्वविद्यालय के प्रकार है वो सिर्फ दो ही हैं। पहला आपका सेंट्रल हो गया, सेंट्रल यूनिवर्सिटी या फिर सेंट्रल विश्वविद्यालय, केंद्रीय विश्वविद्यालय, और दूसरा आपका हो गया स्टेट यूनिवर्सिटी यानी कि राज्य विश्वविद्यालय। दो ही प्रकार के होते हैं। बाकी जो राज्य विश्वविद्यालय होते हैं उनके कई सब कैटेगरी में डिवाइड किए गए हैं विश्वविद्यालय, जो कि मैंने आपको बताया, संघात्मक, एकात्मक, ठीक है। ये आ जाएंगे सब किसके अंतर्गत? राज्य यूनिवर्सिटी यानी राज्य विश्वविद्यालय के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा कि विश्वविद्यालय शिक्षा के वित्त प्रमुख स्रोत, ये इग्नोर कर सकते हैं। संस्थागत प्रशासन से आप क्या समझते हैं, भी इग्नोर कर सकते हैं। अगला ग्यारह नंबर महत्वपूर्ण है कि विश्वविद्यालय शिक्षा के अर्थ को स्पष्ट कीजिए। तो विश्वविद्यालय शिक्षा के अर्थ को स्पष्ट करने के लिए हम थोड़ा जानते हैं, जो उच्च शिक्षा है जिस पे आप लोग पढ़ रहे हैं, बीए कर रहे हैं, बीएससी कर रहे हैं, बीकॉम कर रहे हैं, तो आप हाई हायर एजुकेशन कर रहे हैं, यानी कि आप उच्च शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, आप विश्वविद्यालय के छात्र हैं, ठीक है। तो इसका अर्थ आपको लिखना है कि उच्च शिक्षा से आशय ऐसी शिक्षा पे जो शैक्षिक ढांचे के विविध स्तरों में सर्वाधिक उच्च, ठीक है, ऊंचे स्तर की शिक्षा होती है। उच्च शिक्षा को विश्वविद्यालय शिक्षा कहा जाता है। उच्च शिक्षा को विश्वविद्यालय शिक्षा कहा जाता है। आप इतना लिख देंगे तब भी आपको पूरा नंबर मिल जाएंगे, लेकिन जितना भी आप लोग अच्छे से बना बना के लिखेंगे, नहीं मालूम है प्रश्न का उत्तर तो आप बना बना के लिखेंगे, लेकिन क्वेश्चन से संबंधित उत्तर होना चाहिए, इस बात को ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के समझता है कि संस्थागत, ये इग्नोर कर दीजिएगा, नौ नंबर, सॉरी नौ नंबर पे नहीं है हम, मिस्टेक हो गई थोड़ी, हम थे ग्यारह नंबर पे, ठीक, ग्यारह मैंने आपको बता दिया और बारह आ गया। उच्च शिक्षा में स्ववित्त व्यवस्था का उद्देश्य कीजिए, इसको भी इग्नोर कर सकते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश के तीन केंद्रीय विश्वविद्यालय के नाम बताइए। तो उत्तर प्रदेश में कौन कौन से तीन केंद्रीय यानी कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं, उनका आप लोगों का नाम लिखना महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। और पूछ लिया जाता है कि आप बताइए कितने सेंट्रल यूनिवर्सिटी है उत्तर प्रदेश में। तो चलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ, तीन केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं, ठीक है, जिनमें से नंबर एक पे मतलब कि तीन के बारे में बताया जा रहा है। तो नंबर एक पे आप लोग लिख सकते हैं बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, जिसको आप लोग बी एच यू के नाम से जानते हैं। नंबर दो आपका आ जाएगा अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, और नंबर तीन पे आपका आ जाएगा इलाहाबाद विश्वविद्यालय, जो कि इलाहाबाद में है ही, ठीक है। तो ये हैं तीन प्रमुख केंद्रीय यानी कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी, और बाकी जो आपके लखनऊ जानते हैं, प्रयागराज या फिर रज्जू भैया यूनिवर्सिटी, कानपुर, लखनऊ, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया या फिर आजमगढ़ या फिर अन्य जो है सब स्टेट यूनिवर्सिटी है जिनको राज्य यूनिवर्सिटी बोला जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा कि राज्य सरकारों के शिक्षा संबंधी कोई पाँच कार्य बताइए, तो ये भी महत्वपूर्ण, इसको भी पढ़ लेंगे आप लोग। और उत्तर प्रदेश के पाँच आप लोगों को, पाँच क्या बताने हैं आप लोगों को, शैक्षिक मंडलों के नाम बताना। उत्तर प्रदेश के पाँच शैक्षिक मंडल कौन कौन से हैं उनके बारे में आपको एक्सप्लेन करके लिखना है। महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के नज़रिए से, तो आप तैयार कर लेंगे तो आप लोगों के लिए ही प्लस पॉइंट रहेगा, ठीक है। तो पंद्रह नंबर जो क्वेश्चन है, जैसे कि मान लीजिए कि शैक्षिक मंडल के नाम जैसे कि प्रयागराज हो गया, मेरठ हो गया, ठीक है, बरेली हो गया, आगरा हो गया, वाराणसी हो गया, ये प्रमुख मंडल है, ठीक है। और विश्वविद् अगला क्वेश्चन है कि विश्वविद्यालय के प्रमुख अधिकारी, तो विश्वविद्यालय के कुछ अधिकारी होते हैं, जैसे कि पहला तो आ, कुला, ठीक है, कुलाधिपति होता है जिसको राज्यपाल भी कहते हैं, और दूसरा आपका कुलपति हो जाता है, ठीक है, और नंबर तीन पे आपका आ जाता है कुल सचिव, नंबर चार पे आपका आ जाता है वित्त अधिकारी, ठीक है। तो ये कुछ प्रमुख अधिकारी होते हैं किसी भी विश्वविद्यालय के, तो इसके नाम आपको लिख देने इसी तरह, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के समझ जो महत्वपूर्ण है वो है उन्नीस नंबर की राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है, ये महत्वपूर्ण एग्जाम के नजरिए से, तो इसका उत्तर जरूर आप लोग तैयार कर लेंगे, ठीक है। राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय, तो इसका उत्तर आप लिखेंगे कि सितंबर उन्नीस सौ पचासी में, कब? उन्नीस सौ पचासी में, उन्नीस नंबर क्वेश्चन, ठीक है। उन्नीस सौ पचासी में संसद के एक अधिनियम के अंतर्गत इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। देश की शिक्षा प्रणाली में दूरस्थ शिक्षा व्यवस्था और मुक्त विश्वविद्यालय के प्रारंभ और विकास के लिए एक ऐसी व्यवस्था व्यवस्था में समन्वय और स्तर को सुनिश्चित करने के लिए की गई। विश्वविद्यालय के मुख्य उद्देश्यों में जो कुछ आपको स्थान दिए गए हैं जिनके आप लोगों को नाम लिखना है, जैसे कि जनसंख्या के एक बड़े भाग को विशेषता सुविधाहीन वर्ग को शिक्षा के अवसर सुलभ करवाना, और इसी तरह और भी हैं जो कि आप लिख सकते हैं, लेकिन मेन जो है इतना आप लिख देंगे तब भी आपको उत्तर मतलब कि पूरे नंबर मिल जाएंगे जितना मैंने बताया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है यूजीसी। यूजीसी का मतलब आप लोग समझ रहे हैं, जो आप लोगों के लिए नई शिक्षा नीति इस बार लाई, जो सेमेस्टर प्रणाली चालू हुई है ना, ये यूजीसी ही लाई है, ठीक है। तो यूजीसी का पूरा नाम है यूनिवर्सिटी ग्रांट, यू से मतलब हो गया आपका यूनिवर्सिटी, जी से मतलब हो गया ग्रांट, और सी का मतलब हो गया, ठीक है, कमीशन। क्या हो गया? कमीशन। तो जो यूजीसी है, जितनी भारत में यूनिवर्सिटी हैं सभी को यही मैनेज करता है, यानी कि जो दिशा निर्देश जारी करता है वही सारी यूनिवर्सिटियाँ फॉलो करती हैं, ठीक है। और अगला जो महत्वपूर्ण प्रश्न आप लोगों के समस्त है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, जैसे कि आपका एक आ जाएगा नवोदय वाला, नवोदय विश्व, ठीक है, नवोदय विद्यालय में के कोई चार उद्देश्य बताइए, महत्वपूर्ण, इसको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय एम एच आर डी के विभागों के नाम बताइए, महत्वपूर्ण है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अट्ठाईस नंबर की एन सी आर टी का पूरा नाम लिखिए, एन सी आर टी का पूरा नाम आप सभी को मालूम ही होगा, ठीक है। ये महत्वपूर्ण प्रश्न है आपकी परीक्षा के लिए, ओके। इसका उत्तर आप लोग जरूर तैयार करके जाइएगा, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है एग्जाम के लिए, समझ में आ गया, ठीक है। और मैं आपको एक और क्वेश्चन बता दे रहा हूँ, उसका पूरा ध्यान रखेंगे। विश्वविद्यालय शिक्षा के प्रमुख वित्तीय स्रोत, ये भी महत्वपूर्ण है। और इकतीस नंबर की नहीं, पांच केंद्रीय विश्वविद्यालय के नाम जो कि मैंने आपको बताया, ये तीन बताएं, दो आपको और लिख देने। यूजीसी के संगठन किस प्रकार होता है, ये भी महत्वपूर्ण है, इसको तैयार कर लेंगे। बाकी आप नीचे आ जाइए, नीचे कुछ क्वेश्चन है कि शैक्षिक प्रशासन को प्रभावित करने वाले का कारक, ये इग्नोर कर दीजिएगा और ये पढ़ लीजिएगा। तीन नंबर विश्वविद्यालय के आंतरिक प्रशासन और नियंत्रण पर टिप्पणी, ठीक है। और विश्वविद्यालय शिक्षा के कार्य जो कि मैंने आपको पहले बता रखा है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसमें बाकी जितने भी इसमें क्वेश्चन मैच कर रहे हैं सारे मैंने पिछले भी आपको बता रखे हैं, जैसे कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग भी मैंने आपको बता रखा है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय, इसके बारे में आपको डिटेल में पढ़ लेना है, ठीक है, ओके। तो जो जो मैंने अभी आपको क्वेश्चन बताए हैं, जैसे कि ये लास्ट का शैक्षिक प्रशासन के प्रमुख सिद्धांत व उद्देश्य तैयार कर लेना है, ठीक है। और मानव संसाधन विकास मंत्रालय मैंने एम एच आर डी के बारे में बताया है कि इसको तैयार कर लेना है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न है आपकी एग्जाम के लिए जो जो मैंने आपको बताया, इनको अगर आप अच्छे से तैयार कर लेंगे तो आपके एग्जाम में आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। और यहाँ तक कि मैं आपको दे रहा हूँ, आपको भरोसा दिला रहा हूँ कि आप अच्छे नंबर से पास हो जाएंगे। बाकी आप हमारे अच्छी चैनल पे और भी वीडियो देखकर तैयारी कर सकते हैं। आने वाले दिनों में हमारी एक महासंग्राम वीडियो आएगी, उसमें सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपकी परीक्षा में आएंगे ही आएंगे, तो उसका वेट करिए, जल्दी आप लोगों के समस्त हम लेकर आएंगे। मिलते हैं एक और नए वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।